Hi everyone, welcome again to Let's Crack UPSC CSE और ये हमारी daily news analysis की क्लास है। तो आज मॉर्निंग में आपका लाइव नहीं जा पाया था सेशन, तो अभी रिकॉर्डेड लेक्चर रहेगा। So we will be covering today's current affair news here. दो Editorial आज हमारे पास हैं और इसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं वो भी कवर कर रहे हैं। Total seven topics will be covering in today's class. So let's get started. काफ़ी सारे बच्चे नहीं जुड़ पाए हैं तो उनको भी आप सेशन शेयर कर दीजिएगा and don't forget to like the session as well. जो नए बच्चे हैं मेक श्योर कि आप ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है इस पर कनेक्ट रहें, यहाँ पे आपका सेशन का पीडीएफ प्राप्त हो जाता है और सेशन रिलेटेड जितने भी अपडेट्स हैं वो सब आपको यहाँ पे मिलेंगे। फ्री स्पेशल क्लासेस के रिगार्डिंग इस नीचे दिए गए लिंक पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। देखिए, पहला टॉपिक है इंटरनेशनल रिलेशन पे और ये Editorial हम डिस्कस कर रहे हैं। फॉर्मर एनएसए का Editorial है, एम के नारायणन, नारायणन साहब का है। तो ये पहले नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र रह चुके हैं। बता रहे हैं कि ये जो अभी मोदी जी की विज़िट रही है यूएसए की, काफ़ी सक्सेसफुल इस विज़िट को माना जा रहा है, फाइन। लेकिन एक वर्ड ऑफ कॉशन भी इन्होंने बताया है और कहा है कि ऐसा नहीं है कि अभी से ही चीज़ें चेंज हुई है। चीज़ें जो एक हमने देखा ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की स्टार्टिंग से काफ़ी ज़्यादा चीज़ें यूएस और इंडिया के बीच में चेंज हुई। चेंज इन द सेंस किस सेंस में, ये किस कॉन्टेक्स्ट में कह रहे हैं? देखिए, हमेशा और इंडिया और यूएसए के रिलेशनशिप इतने अच्छे नहीं थे। अगर आप देखेंगे जब जॉनसन इस तरह से प्रेसिडेंट रहे और इंडिया और चाइना के बीच 1962 की वॉर लड़ी गई, उस समय पे यूएस यूएसए की तरफ से कोई सपोर्ट नहीं था इंडिया को। तो ये 63 की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। उसके बाद आप देखोगे निक्सन प्रेसिडेंट बने तो उन्होंने तो जब इंडिया और पाकिस्तान का वार हो रहा था 71 का, और जब लिबरेशन की वॉर लड़ी जा रही थी ईस्ट पाकिस्तान में, और फिर उसमें इंडिया ने डेफिनेटली इंटरवीन किया, इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई भी हुई। और उस वॉर के बाद हमने देखा कि पाकिस्तान का बंटवारा होता है, बांग्लादेश एक नए देश के रूप में सामने आता है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में पाकिस्तान को सहायता देने का पूरा प्रयास यूएसए की तरफ से रहा। उनका जो सेवन्थ फ्लीट था यूएस का, बे ऑफ बंगाल की तरफ उन्होंने भेज दिया था ताकि इंडिया पे दबाव डाला जा सके कि इंडिया इस युद्ध को रोक दे या फिर यहाँ पे जो भी सपोर्ट दिया जा रहा है ईस्ट पाकिस्तान के रिगार्डिंग उसको बंद किया जाए। तो वहाँ पे रशिया ने डेफिनेटली इंडिया की काफ़ी हेल्प की थी। तो उस समय के इंडिया और यूएस रिलेशनशिप को देखते हुए अभी ये विश्वास कर पाना थोड़ा मुश्किल होगा कि ये क्या वही सेम यूएस है, क्या वही अमेरिका है जिसने ऐसे क्रूशियल मोमेंट्स पे इंडिया की हेल्प नहीं की थी। क्योंकि आज आप देखोगे बहुत सारी चीज़ें चेंज हो गई। अभी रिसेंट जो मोदी जी की विजिट हुई वहाँ पे बहुत ही एक इंपॉर्टेंट जो है डेवलपमेंट हुआ है डिफेंस के ऊपर, और जो टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट हैं उनके ऊपर जो शेयरिंग है वो बहुत आगे जा रही है। तो डिफेंस सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव में बहुत आगे हम जा रहे हैं यूएसए के साथ। और रिसेंटली हमने डिस्कस किया है, कई बार डिस्कस हो चुका है, आईसीईटी ये जो इनिशिएटिव है, इस आईसीईटी इनिशिएटिव के अंतर्गत जो बहुत ही सेंसिटिव डिफेंस और सिक्योरिटी रिलेटेड टेक्नोलॉजीज़ हैं, जेट इंजन वगैरह हो गया, स्पेस टेक है, डिफेंस में काफ़ी सारी टेक्नोलॉजीज़ हैं, इनको यूएसए इंडिया को देने को राजी है। तो ये एकदम से जो शिफ्ट देखने को मिला है वाकई में ये एक बहुत ही अच्छा प्रोग्रेस हम कह सकते हैं।
लेकिन फिर आगे Editorial में ये थोड़ा कंपैरिजन करते हैं कि ऐसा नहीं है कि अभी जो प्रेजेंट मोदी जी की विजिट है वहीं से चीज़ें चेंज हुई है। अगर थोड़ा सा हम देखते हैं तो आप देखोगे मनमोहन सिंह जी के समय पे चीज़ें चेंज हुई और इंडिया और यूएसए के बीच में 2005 में जो न्यूक्लियर डील साइन हुई, जो सिविल न्यूक्लियर डील साइन हुई, जिसको वन टू थ्री एग्रीमेंट के नाम से भी जाना जाता है, तो ये जो सिविल न्यूक्लियर डील साइन हुई थी उसके अंदर इंडिया को एक बहुत बड़ा एडवांटेज ये हुआ कि हमने क्या किया, जब 1974 में पहला न्यूक्लियर टेस्ट किया इंडिया ने, स्माइलिंग बुद्धा के नाम से ये न्यूक्लियर टेस्ट किया गया था और फिर उसके बाद में नाइन्टीज़ के अंदर एक और टेस्ट हुआ शक्ति के नाम से और इंडिया जो है परमाणु संपन्न देश बना, परमाणु शक्ति संपन्न देश बना। तो यहाँ पे जब 74 में टेस्ट किया गया उसके बाद इंडिया को न्यूक्लियर रिलेटेड जो भी टेक्नोलॉजी है, चाहे वो सिविल यूज़ के लिए है, चाहे वो न्यूक्लियर पावर हम जनरेट करें, वहाँ पे इंडिया को बहुत दिक्कत आ रही थी। काफ़ी सारे सैंक्शंस का इंडिया को सामना करना पड़ रहा था। तो 2005 की ये जो न्यूक्लियर डील साइन हुई इसने काफ़ी सारी चीज़ें चेंज की। जैसे हम देखेंगे कि अमेरिका ने यहाँ पे इंडिया के साथ कहा कि हम आपको हर तरीके का कॉपरेशन टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कराएंगे, आपको एक्सेस जो है न्यूक्लियर मिनरल्स का वो भी देंगे। हालांकि आपने नॉन प्रोलिफरेशन ट्रिटी को साइन नहीं कर रखा है, मतलब जो परमाणु हथियारों से संबंधित जो ट्रिटी है कि आप न्यूक्लियर वेपन्स को एक्सटेंड नहीं करेंगे, उनका एक्सपेंशन नहीं करेंगे, तो इंडिया इसका सिग्नेटरी नहीं है। फिर भी इन्होंने एक वेवर लिया, एक्सेप्शन लिया, ऐसा कहिए कि एनएसजी जो है उसके अंतर्गत, क्योंकि ये जो भी एनपीटी के सदस्य नहीं है उनको बैन किया हुआ है, तो ये एक एक्सेप्शन लेके चीज़ें आगे बढ़ाई और इंडिया को एक वर्ल्ड लेवल पे वापस से इन चीज़ों के अंदर इंटीग्रेट हुआ और इंडिया की जो स्टैंडिंग है, जिसे हम कहें इंडिया का प्रेजेंस है, इम्पैक्ट है, इन्फ्लुएंस है, उसको बढ़ावा मिलने में काफ़ी मदद मिली। तो ये कह रहे हैं कि वो भी एक जो है एक टेक्टोनिक शिफ्ट हम कह सकते हैं वो था। और अभी जो रिसेंट विजिट हुई है ये भी काफ़ी जो है सक्सेसफुल मानी जा रही है। रिसेंट जो प्राइम मिनिस्टर की विजिट है ये काफ़ी सक्सेसफुल इस कॉन्टेक्स्ट में मानी जा रही है कि अब जो टेक्नोलॉजी है जो बहुत बड़े गैप से मिलती थी या नहीं मिल पाती थी, अब यूएसए के साथ वो टेक्नोलॉजी हमें शेयरिंग हो जाएगी। लास्ट में ये एक वर्ड ऑफ कॉशन यहाँ पे देते हुए कह रहे हैं कि देखो बिल्कुल आंख बंद करके हम विश्वास नहीं कर सकते, क्योंकि हम सभी को पता है कि इंटरनेशनल रिलेशन में कोई भी परमानेंट फ्रेंड या एनिमी नहीं होते हैं। और इंडिया यूएस रिलेशनशिप तो बिल्कुल इसका उदाहरण के रूप में आप देख ही सकते हो कि आज बिल्कुल फ्रेंड की तरह हैं और सेवेंटीज़ सिक्सटीज़ की बात करें तो किस तरीके से चीज़ें थी, अगर एनिमी भी नहीं कहें तो बहुत अलग सेंस में चीज़ें रही। खैर यूएसए की जो पॉलिटिक्स है वो इस समय पे बहुत ही डायनामिक या फ्लक्स स्टेट में है, काफ़ी सारी चीज़ें चेंज हो रही हैं। यूएसए की प्रायोरिटीज़, यूएसए के फ्रेंड्स काफ़ी तेज़ी से चेंज हो रहे हैं। तो उस कॉन्टेक्स्ट में इंडिया को जो अपना कदम है बहुत ही केयरफुली यहाँ पे रखना होगा। इंडिया यूएसए के साथ किसी तरह के अलायंस में नहीं जा सकता है जहाँ पे कोई वॉर लाइक सिचुएशन हो और फिर इंडिया कहे कि नहीं हम आपके साथ हैं, तो इस तरह की स्थिति में अभी इंडिया को नहीं जाना चाहिए, ऐसा सजेस्ट कर रहे हैं। जैसे आप देखोगे ऑकस पैक्ट हुआ, इसके अंदर ऑस्ट्रेलिया है, यूके है और यूएसए है। तो ये न्यूक्लियर सबमरीन के रिगार्डिंग टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र और ये सब चीज़ें कर रहे हैं, इनका फोकस है इंडो पैसिफिक पे। तो यहाँ पे ये कहना चाह रहे हैं और इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र रह चुके हैं क्या कह रहे हैं कि देखो यहाँ पे थोड़ा सा इंडिया को संभल के चलना होगा कि इंडिया यहाँ पे इंडो पैसिफिक में यूएसए के जूनियर पार्टनर के रूप में ज्वाइन ना करे। इंडिया का अपना जो इंडिपेंडेंट स्टैंड है या जो स्ट्रैटेजिक ऑटोनॉमी हमने ले रखी है उसको बना के रखें, स्ट्रैटेजिक ऑटोनॉमी को हम बना के रखें और यहाँ पे हम ब्रिज पावर के रूप में काम कर सकते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस पूरे Editorial का। ये जो इतना बड़ा Editorial है ना, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, इंडिया जो है ब्रिज पावर के रूप में काम कर सकता है। देखो अभी वीडियो में मेरा फेस नहीं आ रहा होगा क्योंकि अभी स्टूडियो में मैं नहीं हूँ, but hopefully we can continue with the class. ठीक है, तो ब्रिज पावर में क्या होगा, इंडिया जैसे आप देख रहे हो एक तरफ रशिया और यूएसए के बीच में इशू चल रहा है, ठीक है, तो इंडिया यहाँ पे इन दोनों के बीच में जो डिफरेंसेस हैं, जो कन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, उनको सॉर्ट आउट कर सकता है, उनको ब्रिज करने में यहाँ पे एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है, क्योंकि इंडिया का रिलेशन रशिया के साथ भी अच्छा है, यूएस के साथ भी अच्छा है। तो इंडो पैसिफिक में भी हम इस तरह से चीज़ें इंप्रूव कर सकते हैं। वेस्ट एशिया है, यूरोप है, यहाँ पे ब्रिजिंग पावर के रूप में अगर इंडिया अपने आप को प्लेस करता है, that would be a great thing कि यहाँ पे जो प्राइम मिनिस्टर मोदी है वो अपनी लिगेसी के रूप में इसको छोड़ सकते हैं। तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि पूरे विश्व में स्टेबिलिटी और पीस को भी इंश्योर करेगा। उस कॉन्टेक्स्ट में इंडिया के रोल को इन्होंने मेंशन किया है। आगे आएंगे I R G S paper two पे ही एक और न्यूज़ देखने को मिलेगी आज के पेपर में। ये कह रहे हैं कि यूएसए ने जो है क्लस्टर बॉम्ब्स जो है यूक्रेन को भेजे हैं। यूएसए ने, वैसे तो यूएसए और बहुत सारे यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, उनकी तरफ से मिलिट्री जो, आ, सहायता है, डिफेंस इक्विपमेंट्स और इसके रिगार्डिंग यूक्रेन को भेजी जा रही है ताकि यूक्रेन जो है रशिया का सामना कर सके। अभी ये न्यूज़ है कि यूएसए ने काफ़ी सारे क्लस्टर बॉम्ब्स भेजे हैं। तो इसमें दो चीज़ें हो जाती हैं, एक तो क्लस्टर बॉम्ब्स क्या होते हैं, दूसरा अभी क्यों भेजे हैं, वाई नाउ। देखो क्लस्टर बॉम्ब्स क्या होते हैं, एक तो होता है प्रॉपर जो बॉम्ब आपने डाला है, सिंगल बॉम्ब होगा, बहुत सारे बड़े एरिया के अंदर डैमेज करेगा, फाइन। और हालांकि एक डिफाइंड एरिया है उसका, उसी एरिया के अंदर डैमेज करेगा, और बहुत सारा एरिया है जो कि उससे अनटच रह रहा है। तो यहाँ पे क्लस्टर म्यूनिशन क्या होते हैं या क्लस्टर बॉम्ब क्या होते हैं, ये क्या होंगे, एक जो बॉम्ब है उसी के अंदर काफ़ी छोटे छोटे बॉम्बलेट्स होते हैं, छोटे छोटे बॉम्ब्स होंगे। ये बहुत वाइड स्प्रेड एरिया है लेटस से कि इतने एरिया को कवर कर रहे हैं और हर जगह पे कुछ ना कुछ ये नुकसान कर रहे हैं। इससे क्या होगा, कहीं पे कोई सैनिक छुपे हैं, कोई टैंक है, कोई किसी सेना की टुकड़ी है, उनको ये हिट कर सकता है, उनको बाहर निकलने पे मजबूर कर सकता है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, आपके बहुत सारे एरिया को ये कवर कर रहा है। तो क्लस्टर म्यूनिशन एक तरह का बॉम्ब है that opens in the air and releases small bomblets, छोटे छोटे बॉम्ब्स ये रिलीज करता है, बहुत बड़े एरिया को एक तरह से हिट करता है। किसी भी जो कन्वेंशनल वेपन है, जैसे आर्टिलरी वेपन, तोप होती हैं, होविट्जर हैं, इनसे भी इनको, अ, जो है यूज़ किया जा सकता है। लेकिन इसमें एक बहुत बड़ा इशू है कि इसकी हाई डेड रेट है। डेड रेट मतलब ये जो है आपने जैसे छोटे छोटे ये बहुत सारे एरिया में फैल गए, अब कहीं पे एक गिरा तो है ये बम, या इसको बॉम्बलेट कहें, छोटा बम गिरा तो है लेकिन ये फटा नहीं है। अब फटेगा दस साल बीस साल बाद, हमें नहीं पता कब फट रहा है। तो इससे बहुत सारी सिविलियन कैजुअल्टीज़ और ऐसी होती हैं, और पहले भी हमने बहुत बार देखा है कि इस तरह के इंस्टांसेस हुए हैं। यूएसए की तरफ से इसको इराक वार में यूज़ किया गया था, इराक के अगेंस्ट वॉर थी उसमें यूज़ किया गया था। उसके बाद से यूएसए यूज़ नहीं कर रहा है, दो हज़ार तीन के बाद से इसने मना कर दिया था कि अब अर्बन जो है कॉन्फ्लिक्ट हो रहे हैं इस तरह से क्लस्टर म्यूनिशन का यूज़ करना अच्छा नहीं है। लेकिन अभी जो है दिक्कत ये आ रही है कि यूक्रेन को काफ़ी सारी फायर पावर चाहिए, काफ़ी सारे जो है इसको गोला बारूद इसकी ज़रूरत है। और यहाँ पे अगर हम देखते हैं कि यूएसए के द्वारा ये जो क्लस्टर म्यूनिशन है इनको यूज़ नहीं किया गया है, तो इसके पास क्या पड़ा है, बहुत सारा स्टॉक पड़ा हुआ है। इस स्टॉक को यूक्रेन यूज़ कर सकता है, यूक्रेन की भी समस्या समाप्त हो जाएगी और यूएसए के पास ये जो स्टॉक पड़ा है उसका भी यूज़ हो जाएगा। तो उस कॉन्टेक्स्ट में अभी ये डील साइन हुई है। आप क्लस्टर म्यूनिशन क्या है ये थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं, प्रीलिम्स ओरिएंटेड, ज़्यादा इसमें कुछ है नहीं। आगे आते हैं, ये थोड़ा फॉरेन पॉलिसी और इंटरनल सिक्योरिटी दोनों से रिलेटेड मैटर है। आप सभी को पता है खालिस्तान की समस्या चल रही है और खालिस्तान की जो ये समस्या है इसके अंदर एक ग्लोबल पर्सपेक्टिव भी हमारे सामने आ रहा है कि खालिस्तान का जो मूवमेंट है उसमें बहुत सारे ऐसे देश जैसे यूएस है, कनाडा है, यूके है, ऑस्ट्रेलिया है, यहाँ पे जो खालिस्तानीज़ हैं वो बहुत एक्टिव हो रहे हैं। इंडिया की तरफ से बार बार इस चीज़ को उठाया गया है कि आप जो, जो भी देश हैं वहाँ पे जो खालिस्तानीज़ हैं उनको स्पेस ना दें, वहाँ पे आप फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पे इनको इंडिया के अगेंस्ट में इस तरह के एक्ट करने की आज़ादी ना दें जिससे हमारी सुरक्षा को ख़तरा पैदा होता है। ओके, इंडियन जो सिटीजन्स वहाँ पे हैं या इंडियन एम्बेसीज़ वहाँ पे हैं, इंडियन प्रॉपर्टीज़ वहाँ पे हैं, उनको नुकसान हो सकता है। तो ये इशू काफ़ी समय से चल रहा है और अभी ये Editorial आज न्यूज़पेपर में इसलिए है कॉन्टेक्स्ट इसका, क्योंकि 8 जुलाई को जो खालिस्तानी सेपरेटिस्ट हैं ये क्या है, रैली निकाल रहे हैं, प्रोटेस्ट मूवमेंट इनके रहेंगे और ये यूएस में भी होगा, यूके, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया सब जगह एक साथ कर रहे हैं। फाइन। अब इसके अंदर दिक्कत यह है कि ये जो इंडिया के मिशंस हैं, डिप्लोमेटिक मिशंस, हमारी एम्बेसीज है, उस तरफ ये इस तरह से जाते हैं तो कुछ सिक्योरिटी के खतरे पैदा हो सकते हैं, क्योंकि हमने देखा पहले भी इंडिया की एम्बेसीज पे खालिस्तानी की तरफ से अटैक हो रहा है। अभी रिसेंटली यू, यूएस के अंदर भी एक मामला सामने आया था। तो यहाँ पे हम चाहते हैं कि हमारी जो सिक्योरिटी है, है ना, वो इंश्योर की जाए, तो ये हमारी अपील भी रही है इनकी तरफ से। और ये जो रिसेंटली अगर हम देखते हैं, पहले अमृतपाल वाला वो पूरा केस चला और पिछले एक डेढ़ साल से आप देखोगे कि खालिस्तानी मूवमेंट को बहुत तेज़ी से बढ़ावा मिल रहा है। फाइन, ये जो सेपरेटिस्ट एक्टिविटीज़ हैं स्पेशली ओवरसीज, विदेशों के अंदर भी ये बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं। डेफिनेटली इसमें आईएसआई का भी रोल है, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसके अंदर हमें ग्लोबल जो चीज़ें हैं उनको देखना होगा, उसमें इंटेलिजेंस, इंफॉर्मेशन, ये सारी चीज़ें रोल प्ले करेगी। डेफिनेटली उस चीज़ के लिए हमें इंटरनेशनल जो लेवल है उस पर जो भी गवर्नमेंट्स हैं उनका कॉपरेशन भी चाहिएगा। तो ये जिस तरह की सेपरेटिस्ट एक्टिविटीज़ हो रही हैं विदेशों पे, विदेशों की धरती पे जो हो रही हैं, तो इंडिया के लिए तो डेफिनेटली कंसर्न है ही और हम उसके हिसाब से प्रयास भी कर रहे हैं। लेकिन उससे भी बड़ा ख़तरा जो है ये उन देशों के लिए है जो देश ये कह रहे हैं कि नहीं, हम ऐसा ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है, और बिल्कुल नॉर्मल है चीज़ें, जबकि सब चीज़ हमारे सामने है, उसको एक्नॉलेज करने से मना कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल कनाडा की हम बात करें तो जहाँ पे इस तरह के जो प्रोटेस्ट मूवमेंट के नाम पे जो इस तरह की इश्यूज़ उठाई जा रही हैं, जो इंडिया की सिक्योरिटी को ख़तरा पैदा कर रही हैं, तो उन देशों के लिए भी ये खतरा है। जैसे आप देखेंगे इसमें यही लिखा है, these governments must not use freedom of speech as a cover for failing to prevent the criminal act. कि आप जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है उसके नाम पे जो भी वायलेंस हो रहा है, क्रिमिनल एक्ट हो रहे हैं, उनको आप जो है uh, इस तरह से प्रोटेक्ट नहीं कर सकते। फाइन। तो सबसे ज़्यादा नुकसान उन देशों को भी है। जैसे आप देखेंगे कनाडा के अंदर, क्यूबेक के अंदर जो है एक सेप वो चल रहा है कि हाँ यहाँ पे कराते हैं, एक अलग देश बनाने की मांग है, तो कल को वहाँ पे भी ये इश्यूज़ उठेंगे। तो ऐसा नहीं है कि जो केवल इंडिया को ही इशू है, इन देशों को भी इसके रिलेटेड इश्यूज़ हो सकते हैं। इंडिया यहाँ पे अपने सिटीजन्स की सेफ्टी और प्रॉपर्टी जो है इंडियंस की, उसको सेव करने के लिए अपनी आवाज़ उठाता रहा है। ओवरऑल अगर हम यहाँ पे देखें तो भारत सरकार को ज़रूरत है कि गवर्नमेंट्स जो हैं फॉरेन जो भी ये नेशंस हैं उनका कॉपरेशन इंश्योर किया जाए, इंटेलिजेंस शेयरिंग, सॉल्यूशंस, इंफॉर्मेशन, इन सब पे डिस्कशन किया जा सकता है। नेक्स्ट आते हैं इंडियन इकोनॉमी पे ये न्यूज़ है और गवर्नमेंट यहाँ पे जो पीएम गति शक्ति के अंतर्गत जो डेटा है उसको जो है प्राइवेट प्लेयर के साथ भी शेयर कर सकती है, इस चीज़ पे चर्चा चल रही है। तो इसको लेके आपको ये आज बिजनेस पेज पे हिंदू में आर्टिकल देखने को मिल रहा है। क्या कह रही है सरकार? कह रही है कि देखो हम एक ऐसी मैकेनिज्म ला रहे हैं जिस पे जो डेटा है उसको हम, गति शक्ति का जो डेटा है उसको इंडस्ट्री और पोटेंशियल इन्वेस्टर के साथ शेयर कर सकते हैं। अब जो पीएम गति शक्ति प्लान है ये क्या है, ये ध्यान रखिएगा, इस पर क्वेश्चन, फुल क्वेश्चन आपका बन सकता है, प्री हो या मेंस हो। प्राइम मिनिस्टर के द्वारा अनाउंस किया गया कि हम जो लगभग 100 लाख करोड़ रुपए, 100 लाख करोड़ रुपीस, ओके, ये जो है लगा रहे हैं किस चीज़ के लिए, इंडिया में एक इंटीग्रेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं, मल्टी मॉडल जो है कनेक्टिविटी क्रिएट कर रहे हैं। कहीं पे रोड से कनेक्टिविटी बहुत अच्छी होगी, फिर उसके आगे रेल से भी हो सकती है। तो इस तरीके से रोड है, रेल है, एयर, वाटरवेज, इनकी कनेक्टिविटी को हम बहुत अच्छा बना रहे हैं, जिससे टाइम का जो, जो डिस्टेंस है ट्रैवल करने की वो कम हो जाएगी, टाइम कम हो जाएगा और आपकी कॉस्ट भी कम हो जाएगी। तो ये सारी चीज़ें हैं। सो, उसी उद्देश्य के साथ हमने ये पीएम गतिशक्ति प्लान रखा और गतिशक्ति प्लान को अगर आप देख रहे हो तो ये कॉस्ट और टाइम को कम करके एक्सपोर्ट को भी बढ़ावा देना चाह रहा है, इकोनॉमिक ग्रोथ, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी इंश्योर करना चाह रहा है। इसके अगर आप देखेंगे मेजर सिक्स पिलर्स क्या हैं, कॉम्प्रिहेंसिवनेस है, यहाँ पे हर जो डिपार्टमेंट है उसको विजिबिलिटी रहेगी कि दूसरा डिपार्टमेंट क्या कर रहा है। जैसे रोड मिनिस्ट्री है उसको पता रहेगा अच्छा रेल मंत्रालय क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा, वाटर मिनिस्ट्री क्या कर रही है, तो ये एक दूसरे की विजिबिलिटी इनको रहेगी। हर डिपार्टमेंट अपने प्रायोरिटाइज कर सकता है ये प्रोजेक्ट कि हाँ ये प्रोजेक्ट हमारा प्रायोरिटी पे रहेगा। ऑप्टिमाइजेशन नेशनल मास्टर प्लान के माध्यम से ये जो क्रिटिकल गैप है उनको फिल कर सकते हैं। सिंक्रोनाइजेशन रहेगा, ऐसा नहीं कि ये मिनिस्ट्री कुछ कर रही है, रेल मंत्रालय को पता ही नहीं है क्या हो रहा है, कहाँ से रोड जा रही है। रोड बनने के बाद इनको आइडिया लगेगा कि नहीं यार यहाँ हमें तो यहाँ पे भी कुछ करना था, अब फिर उसको तोड़ा जा रहा है, फिर वापस बनाया जा रहा है। इस तरह की चीज़ें नहीं होंगी। तो ये साइलोज में काम नहीं करेंगे, एक मंत्रालय को दूसरे मंत्रालय को कोई खबर नहीं है, कहीं पे भी कोई भी प्रोजेक्ट चल रहा है उसकी सारी खबर एक दूसरे मंत्रालय को रहेगी।
एनालिटिकल इज़ देयर, तो ये डेटा जो है स्पेशल प्लानिंग का एनालिटिकल टूल्स के लिए जो डेटा है, जो ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम जिसको जी आई एस सिस्टम कहते हैं, इसका डेटा शेयर करेंगे। जी आई एस में क्या होता है, सैटेलाइट से हाई आप क्वालिटी इमेजेस ले रहे हैं, कोई भी जो एरिया है, मान लीजिए यहाँ पे कुछ एग्रीकल्चर है, यहाँ पे कुछ फॉरेस्ट लैंड हो सकती है, यहाँ पे कुछ घर हो सकते हैं, तो ये पूरा जो डेटा है इस तरह से लेके सुपर इम्पोज करेगा, जिससे हमारे पास एक कॉम्प्रिहेंसिव पिक्चर आ जाएगी और फिर वो decision making, planning, policy implementation में हेल्प करता है। तो इसके लिए डेटा गैदर कर रहा है। और ये जो न्यूज़ आपको दिख रही है ना आज, ये government to share PM Gati Shakti data, ये इसी डेटा को यहाँ पे शेयर करने की बात हो रही है। गवर्नमेंट कह रही है जो डेटा हम कैप्चर करेंगे इसको पोटेंशियल इन्वेस्टर्स के साथ शेयर कर सकते हैं। जियो स्पेशल डेटा शेयरिंग की बात हो रही है। हालांकि इसमें कुछ प्राइवेसी, डेटा प्रोटेक्शन के कंसर्न है, उनको गवर्नमेंट डील करने के बाद ही आगे बढ़ेगी। डायनेमिक भी है ताकि इसमें जो भी प्रोग्रेस चल रही है किसी भी प्रोजेक्ट की उसको मॉनिटर किया जा सके, ठीक है, उसका फीडबैक लूप एक बनाया जा सके। So these are the major six pillars Gati Shakti plan के। और इसके अंदर टेलीकम्युनिकेशन कनेक्टिविटी की भी बात हो रही है, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर भी है, एजुकेशन हेल्थ रिलेटेड, उनको भी ये चर्चा कर रहे हैं। बट मेजर जो है कनेक्टिविटी रिलेटेड रहेगा, most of this related to the connectivity, ताकि हम जो अपनी कोस्ट है, जो गुड्स या फिर जो भी माल आपका जा रहा है एक जगह से दूसरी जगह, वो कम समय में चला जाए, कम कॉस्ट पे, जिसे हम कहते हैं लॉजिस्टिक जो कॉस्ट है वो कम हो जाए, लॉजिस्टिक्स की जो कॉस्ट है वो कम हो जाए, एक्सपोर्ट को बढ़ावा मिलेगा, इंडिया की कॉम्पिटिटिवनेस इकोनॉमी की बढ़ेगी, काफ़ी सारे रोजगार भी क्रिएट होंगे, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर का मल्टीप्लायर इफेक्ट होता है। जितना मान लो सौ करोड़ गवर्नमेंट ने इन्वेस्ट किया है तो उसके थाउजेंड करोड़ इस तरह से कुछ बेनिफिट रहेगा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन में, रियल एस्टेट में लोगों को रोजगार मिलेगा। फाइन, ये सारा गति शक्ति इनकॉर्पोरेट कर रहा है ऑलरेडी जो गवर्नमेंट की स्कीम चल रही है, जैसे भारतमाला प्रोजेक्ट चल रहा है जिसके अंदर हम जो मेजर रोड्स हैं उसका नेटवर्क बना रहे हैं, सागरमाला पोर्ट लैंड डेवलपमेंट बना रहे हैं कोस्टल एरिया में, इनलैंड वाटरवेज हैं, फाइन, ड्राई पोर्ट्स हैं, कंटेनर डिपोज, उड़ान के माध्यम से एयर कनेक्टिविटी कर रहे हैं। तो इन सबको ये इंटीग्रेट कर लिया है गति शक्ति प्लान के अंदर ही, और यहाँ पे एक मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी इंश्योर कर रहे हैं ताकि ओवरलैप ना हो, वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज ना हो। इकोनॉमिक जोन्स के अंदर कनेक्टिविटी पे ज़्यादा जोर दिया जाएगा, जैसे कहीं पे मान लो टेक्सटाइल क्लस्टर बन रहे हैं, कहीं डिफेंस जोन बन रहा है, कहीं इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है, तो वहाँ पे बहुत अच्छी से अच्छी कनेक्टिविटी देने का प्रयास कर रहे हैं। इसरो के साथ इनकी टेक्निकल पार्टनरशिप है, क्योंकि जी आई एस टूल को यूज़ कर रहे हैं तो वो डेटा इनको यहाँ से मिल जाएगा सैटेलाइट्स के थ्रू। नेक्स्ट न्यूज़ पे आएंगे और साइंस एंड टेक पे है, और साइंस एंड टेक पे दो तीन हमारे पास आज न्यूज़ हैं, साइंस पे दो हैं और आई थिंक एनवायरनमेंट पे भी दो हैं। इनको देख लेते हैं। देखो टमाटर की अभी खबर चली रही थी कि इन्फ्लेशन काफ़ी ज़्यादा है, टमाटर सौ एक सौ बीस रुपये चल रहा है किलो। और इसके अंदर ये तो हमने डिस्कस कर ही लिया था कि इन्फ्लेशन क्यों है, क्योंकि देखो टमाटर जो है दो क्रॉप्स में आ रहा है, एक रबी आती है जो कि सर्दियों में हो रही है, और अभी जो हम खा रहे हैं वो रबी क्रॉप है टमाटर की, ठीक है। एक खरीफ होती है, तो खरीफ अगस्त में आएगी, तो टमाटर सस्ता कब होगा? जब अगस्त के अंदर नई जो खरीफ क्रॉप आ रही है टमाटर की, वो हमें मिलना शुरू हो जाएगी, मतलब मंडी में सप्लाई स्टार्ट हो जाएगी, आवक स्टार्ट हो जाएगी, तब टमाटर सस्ता होगा। तो आप मान के चलिए अगस्त में सस्ता होना शुरू होगा।
इसमें अगर हम देखें, अभी जो हमारे पास टमाटर आ रहा है वो रबी क्रॉप का आ रहा है। इसमें भी दो राउंड्स के अंदर सोइंग होती है, किसान दो राउंड में इसकी बुआई करते हैं। पहले राउंड में जब ये सोइंग हुई तो उस समय पे दिक्कत ये हुई कि टमाटर जो है उसको ये कीड़ा जो वायरस हम कहते हैं, दो तरह के मोज़ेक वायरस है, इसने इम्पैक्ट किया। ठीक है, एक कुकुम्बर मोज़ेक वायरस है और एक टोमेटो मोज़ेक वायरस है। तो इन दोनों मोज़ेक वायरसेस ने टमाटर की क्रॉप को काफ़ी ख़राब किया, तो उस वजह से थोड़ा इशू रहा और टमाटर की क्वालिटी हमें थोड़ी सी ऐसी मिली, जैसे आप देख रहे हैं ये इस तरह का है। तो जब इस तरह की क्वालिटी आ रही है तो उनको कम पैसा मिलेगा फार्मर्स को। और कई जगह पे फिर ऐसा होना शुरू हुआ कि फार्मर्स को जो लागत थी, जैसे बारह रुपये तेरह रुपये किलो तो लागत आ रही है फार्मर को, तो वो भी नहीं मिल पा रही है, पाँच रुपये किलो टमाटर जा रहा है। तो फार्मर ने देखा कि यार मुझे क्या फ़ायदा है। तो सेकंड जो राउंड है उसके लिए जो बुआई होती है, एरिया जो आएगा कल्टीवेशन के लिए, वो एरिया अंडर कल्टीवेशन कम हो गया, क्योंकि उन्होंने देखा यार यहाँ पे तो हमें दाम मिल ही नहीं रहा, दोबारा टमाटर उगा के क्या करना है। तो इस वजह से टमाटर की आवक, जिसे हम कहते हैं supply, okay, supply has gone down drastically, जिसकी वजह से सप्लाई ये बाधित हुई है और प्राइसेस बढ़ गई हैं, क्योंकि डिमांड तो उतनी है, सप्लाई नहीं आ रही तो प्राइसेस बढ़ेंगी, ये रीज़न है। अब हमें क्या, ये तो हम डिस्कस कर चुके थे, हम यहाँ पे ये न्यूज़ है इंडियन एक्सप्रेस से हमने लिया, तो ये दो वायरस हैं, इनके बारे में बहुत बेसिक सी इन्फॉर्मेशन ध्यान रख लो, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, है ना, प्रीलिम्स के लिए थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। क्या कह रहे हैं देखो, कुकुम्बर मोज़ेक वायरस और टोमेटो मोज़ेक वायरस ये दोनों हैं और ये दोनों ही ऑलमोस्ट सेम सा जो है डैमेज क्रिएट कर रहे हैं। अगर कुछ ट्रीटमेंट नहीं कर रहे हो, प्रिकॉशन नहीं कर रहे हो, पूरी की पूरी फसल को ख़राब कर सकते हैं। थोड़ा सा इनमें डिफरेंस है, हालांकि दोनों मोज़ेक वायरस लग रहे हैं, but there is a bit difference here, तो इसको थोड़ा जान लें। टोमेटो मोज़ेक वायरस है, ये टोबैको मोज़ेक वायरस से मिलता जुलता है, ओके। और इसके जो होस्ट हैं इसमें टमाटर है, तंबाकू, पेपर्स हो गए, कुछ ऑर्नामेंटल प्लांट हो गए, सजावटी, ठीक है। तो ये कुछ इसके होस्ट होते हैं। टमा टोमेटो मोज़ेक वायरस के होस्ट काफ़ी कम है। कुकुम्बर में आप देखोगे बहुत सारे इसके होस्ट हो सकते हैं, मतलब किन किन प्लांट्स को ये इम्पैक्ट कर सकता है। टोमेटो मोज़ेक वायरस स्प्रेड कर रहा है इन्फेक्टेड सीड से, एग्रीकल्चर टूल मान लीजिए नर्सरी से आप ला रहे हो, वो इन्फेक्टेड प्लांट आपके पास आ गया और आपको नुकसान पहुंचा दिया। तो ये कह रहे हैं इसका सबसे अच्छा तरीका एक तो ये है कि सीड ट्रीटमेंट नर्सरी लेवल पे ही हो जाए, ठीक है, या फिर नर्सरी जो है बायोसेफ्टी इंश्योर करें, अपनी एंट्री को रेस्ट्रिक्ट करें और फिर यहाँ पे कोई भी कीड़ा वगैरह किसी पे लग गया है तो उसको हटा दें। और फार्मर अगर नर्सरी से पौधा ला रहा है तो वो ये देख के लाए कि कुछ ख़राब तो नहीं है, उसमें कीड़ा तो नहीं लगा है। तो ये कुछ प्रिकॉशन ले सकते हैं टोमेटो मोज़ेक वायरस से। कुकुम्बर कुकुम्बर मोज़ेक वायरस जो है इसका थोड़ा होस्ट पूल भी बड़ा है और इसको थोड़ा डील करना भी दिक्कत में है। तो ये क्योंकि ये फैल रहा है एफिड्स के द्वारा, है ना, एफिड्स जो ये आपको दिख रहे हैं इस पिक्चर में इस तरह के कीड़े, इनके द्वारा ये फैलता है। तो इसका एक ही तरीका है कि ना एफिड को आप कंट्रोल करो, ठीक है, कोई इंसेक्टिसाइड छिड़किए जिससे ये एफिड्स खत्म हो और उसी वजह से आपका प्लांट बच सकता है। तो ये इसके अंदर हो जाता है। और ह्यूमन टच के थ्रू इसके फैलने का चांस बहुत ही रेयर है, बहुत ही रेयर है। तो ये फैलेगा किससे, एफिड्स के थ्रू फैल रहा है। इसका होस्ट पूल काफ़ी बड़ा है, जैसे आप देखोगे कुकुम्बर है, मेलन है, ब्रिंजल हो गया, टोमेटो, कैरेट, ठीक है, इन सबको ये इम्पैक्ट कर रहा है।
पूरी जो गॉड फैमिली होती है जिसमें आपके पंपकिन कद्दू आते हैं, लौकी और ये सब, इनको इम्पैक्ट करता है ये कुकुम्बर मोज़ेक वायरस। तो ये बेसिक सी चीज़ें हैं, प्रीलिम्स ओरिएंटेड हैं, ये ध्यान रखनी है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, कई बार हमने डिस्कस भी किया है, 2020 से लगातार चर्चा में ही है और इस पर तो क्वेश्चन भी UPSC ने पूछ लिया है ऑलरेडी। क्या कह रहे हैं, ये आज आपको न्यूज़ देखने को मिलेगी जिसमें कहा जा रहा है Delhi to host test run of hydrogen fuel cell buses later this year. इस साल के अंत तक जो है दिल्ली यहाँ पे हाइड्रोजन फ्यूल सेल से जो चलने वाली बसेज हैं उनको टेस्ट रन कर रहा है। तो देखो हाइड्रोजन जो है एज ए फ्यूल फ्यूचर का फ्यूल माना जा रहा है। आप कहोगे ये कैसे होगा, जैसे आज पेट्रोल भर के हम गाड़ी चला रहे हैं उसी तरह से हाइड्रोजन जो है टैंक फुल करा के हम गाड़ी चला सकते हैं। क्या इसकी पॉसिबिलिटी है? क्योंकि देखो हाइड्रोजन सबसे ज़्यादा मिलने वाला एक एलिमेंट है। आज आप देखोगे जो भी हमारा सूरज है, पूरा जो स्टार है, यूनिवर्स है, वहाँ पे हाइड्रोजन एक फ्यूल के रूप में यूज़ हो रहा है। तो प्लेंटी अवेलेबिलिटी इसकी है। और फिर इसके अंदर ये होता है कि हाइड्रोजन से चलने वाली कार है, इसका क्या है, ज़ीरो एमिशन है। बहुत अच्छी बात है। इसमें केवल आपको गर्म हवा और पानी जो वाटर वेपर के रूप में इस तरह से जो भी है वो निकल रहा है और कुछ एमिशन नहीं होगा, कोई धुआं नहीं, कोई पॉल्यूशन नहीं। तो ये एक बहुत अच्छी बात है, इसको हम टेस्ट कर रहे हैं। ऑलरेडी आप देखोगे हाइड्रोजन को काफ़ी सारे रॉकेट इंजन और इनमें तो यूज़ किया ही जाता है, ऑटोमोबाइल में भी यूज़ कर रहे हैं। अब इसको यूज़ करने का तरीका क्या होता है, देखो हाइड्रोजन को आप यूज़ कर रहे हो तो एक तो इसको कर सकते हो आप डायरेक्ट जो कंबस्चन इंजन है उसके रूप में, एक होता है फ्यूल सेल के रूप में। तो जो सबसे ज़्यादा मोर कॉमनली जो यूज़ हो रहा है वो फ्यूल सेल के साथ हो रहा है। तो ये जो कार है, देखो इलेक्ट्रिक मोटर है, इसको घूमने के लिए क्या चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी चाहिए। इलेक्ट्रिसिटी चाहिए तभी इलेक्ट्रिक मोटर घूमेगा और गाड़ी हमारी कार आगे बढ़ेगी। फाइन। अब ये जो फ्यूल सेल होता है इसको जो है ये क्या करेगा, ये जो हमारी केमिकल एनर्जी है, यहाँ हाइड्रोजन टैंक हमने फुल कराया, जैसे गाड़ी में टैंक फुल कराते हैं पेट्रोल डीजल वगैरह, तो इसकी जगह हम हाइड्रोजन टैंक फुल कराएंगे, यहाँ से हाइड्रोजन फ्यूल सेल में जाएगी और फिर ये ऑक्सीजन ले रहा है, बाहर जो एयर है वहाँ से ऑक्सीजन ले रहा है। तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन ये मिलके फ्यूल सेल के अंदर क्या कर रहे हैं, केमिकल जो एनर्जी है, इनकी जो केमिकल एनर्जी है इसको ये क्या करेंगे, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे हैं। ये ध्यान रखिएगा, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है। तो इससे क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी ये जनरेट होके ये आपका चल रहा है। सो ठीक है, इतना ध्यान रखिए। अब ये बिल्कुल एक तरह से पॉल्यूशन फ्री है क्योंकि इस प्रोसेस में केवल वाटर और हीट निकल रही है, है ना, जिसका कोई नुकसान नहीं है। दिक्कत कहाँ पे आ रही है, दिक्कत आ रही है ये हाइड्रोजन आप कहाँ से ला रहे हो, हाइड्रोजन टैंक फुल कर रहे हो तो हाइड्रोजन कहाँ से आती है। जनरली हाइड्रोजन हमें मिलती है वाटर के इलेक्ट्रोलाइसिस से। ये वाटर है, इलेक्ट्रिसिटी इसमें प्रोवाइड की जाएगी, इलेक्ट्रोलाइसिस इस प्रोसेस को कहते हैं। अब ये इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिसिटी अगर आप थर्मल पावर प्लांट से ला रहे हो कोयला जला के, तब तो दिक्कत है, तो वहाँ थर्मल पावर प्लांट में कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन हो गया, कार चला रहे हो तब नहीं हो रहा है, तो ये प्रॉब्लम है। इसीलिए आप देखोगे बहुत ज़्यादा जो फोकस है वो किस पे है, ग्रीन हाइड्रोजन पे। हर जगह पे बात हो रही है ग्रीन हाइड्रोजन की, क्योंकि ग्रीन हाइड्रोजन में ये जो इलेक्ट्रिसिटी आ रही है ये सोलर पावर, विंड पावर, मतलब रिन्यूएबल एनर्जी होगी, नुकसान नहीं करेगी।
अगर यही कोयले से आ रही है तो हम इसको कहेंगे ब्राउन हाइड्रोजन, अगर यही गैस से आ रही है नेचुरल गैस से तो हम कहेंगे ग्रे हाइड्रोजन, ठीक है। अगर ये आपके न्यूक्लियर एनर्जी से आ रही है तो हम कहेंगे पिंक हाइड्रोजन, फाइन। तो कुछ बेसिक सी चीज़ें, एच सी एन जी की बसें ऑलरेडी दिल्ली के अंदर इन्होंने रन कर दी है। तो इसमें क्या है, हाइड्रोजन के साथ हम सी एन जी मिक्स कर रहे हैं और उसके साथ चला रहे हैं। चार से नौ परसेंट के बीच में हाइड्रोजन मिक्स होगा C N G compress natural gas के साथ। नेचुरल गैस का मेन कंपोनेंट मीथेन होता है, मैक्सिमम जो है इसके अंदर मीथेन होता है। एनवायरनमेंट पे दो न्यूज़ है, इनको भी देख लेते हैं। देखो एम्बर ग्रीस ये जो होता है क्या, इसको फ्लोटिंग गोल्ड भी कहते हैं, ये पहले भी न्यूज़ थी। अभी रिसेंटली क्या हुआ है, जो स्पर्म वेल है कैनरी आइलैंड पे, यहाँ पे इनको लगभग ये मिला है एम्बर ग्रीस जो चार करोड़ का है, ठीक है। इसके ये एक दो साल पहले आई थिंक मुझे याद आ रहा है, पहले भी न्यूज़ में थी, इंडिया के ही कॉन्टेक्स्ट में तब रहा था ये। एम्बर ग्रीस क्या होता है, देखो एम्बर ग्रीस जो होता है इसको वेल वॉमिट भी कहते हैं, और ये एक तरह का सॉलिड वैक्सी सब्सटेंस होता है जो फ्लोट करता है around the surface of the water body, ठीक है। और कई बार जो है कोस्ट पे भी सेटल हो जाता है। स्पर्म वेल क्या करती हैं, जब ये स्क्विड बीक्स खा रही हैं, स्पर्म वेल जो होती है ये इतना बड़ा होता है, इस तरीके से रहेगा। अगर आप इंसान से, ह्यूमन बीइंग से देख रहे हो तो इत, इत, ये कंपैरिजन है, और यहाँ पे एलिफेंट से कंपैरिजन कर सकते हो कितना बड़ा इसका साइज़ है स्पर्म वेल का। ये देखिए ये स्पर्म वेल है यहाँ पे। तो स्पर्म वेल क्या कर रही है, जो स्क्विड बीक्स ये खा रही है, ये आपको दिख रहे हैं, ओके, इनको ये सब इंजेस्ट करती है, तो इसके डाइजेस्टिव सिस्टम में ये सारा प्रोसेस होता है, फाइन। सो ओकेजनली ये beak makes it way to the whale's stomach, कई बार ये स्टमक में जाता है और वहाँ पे ये इंटेस्टाइन में जाके इस तरीके से एम्बर ग्रीस का फॉर्म ले लेता है, फाइन। और ये कॉम्प्लेक्स प्रोसेस के थ्रू गुजरता है और फाइनली वेल के एक्सक्रीशन के अंदर निकलता है, मतलब वेल का जो वेस्ट है, ठीक है, उसके साथ ये उसके एक्सक्रीटरी सिस्टम से बाहर निकल रहा है। और आप देखेंगे एम्बर ग्रीस जो है ऐसा नहीं है जितनी भी स्पर्म वेल है सब बना रही है, मुश्किल से एक परसेंट जो स्पर्म वेल है वहाँ पे ये बनता है। अब ये इतना महंगा क्यों है, आप देखोगे थोड़ा सा ये मिला है, ये भी चार करोड़ रुपए का है। वाई? क्योंकि इसके यूज़ काफ़ी हैं। क्या यूजेज इसके हैं ये थोड़ा ध्यान रखेंगे। जैसे अभी इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात करें, जो मुंबई पुलिस को मिला था एक किलो एम्बर ग्रीस मिला था, जिसका माना जा रहा था ये एक करोड़ रुपए का इंटरनेशनल मार्केट में। रीज़न है इसका परफ्यूम में बहुत यूज़ होता है, इसकी फ्रेगनेंस आती है मस्क लाइक, वहाँ पे इसको यूज़ किया जाता है। एंशियंट इजिप्शियन इसको यूज़ करते थे इंसेंस के रूप में, ट्रेडिशनल मेडिसिन में भी इसका यूज़ है। इस वजह से इसकी कॉस्ट काफ़ी कम, काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि डिमांड तो है लेकिन यहाँ पे इसका सोर्स बहुत ही रेयर है, फाइन। ये भी केवल प्रीलिम्स ओरिएंटेड न्यूज़ है, आ, ये ध्यान रखें। Deep sea mining, this is very important topic, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको नोट करके रखें। डीप सी माइनिंग पे आपको क्वेश्चन पूछ सकता है। डीप सी माइनिंग होती क्या है, देखो माइनिंग की हम बात करें तो खनन होता है, जैसे हम देखते हैं पहाड़ है, पहाड़ को तोड़ के या फिर कुछ भी निकाल रहे हैं, ठीक है, कोई बिल्डिंग मटेरियल है, कोई मिनरल है, तो इस तरह से माइनिंग वहाँ की जा रही है, खाने बनाई जा रही है। अगर हम ओशन की बात करें तो ओशन का जो सी बेड है, फाइन, सी बेड मतलब ओशन फ्लोर इसको कहते हैं, सी बेड को क्या कहते हैं, ओशन का फ्लोर, तो काफ़ी गहराई में होता है, फाइन। तो इस सी बेड जो ये जो है या जो ओशन का फ्लोर है, इस पर माइनिंग की जा रही है ताकि बहुत सारे जो मिनरल्स हैं वो हम यहाँ पे ले सकें, जिनका आज इलेक्ट्रॉनिक्स में काफ़ी यूज़ हो रहा है। ओके, आज जो नए नए गैजेट्स हम बना रहे हैं वहाँ पे उनका काफ़ी यूज़ है। तो उसके लिए यहाँ पे एक तरह से डिबेट छिड़ी हुई है, बहस है कि क्या हमें अलाउ करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। तो पहले तो डीप सी माइनिंग क्या है ये देख लो। ओशन है, ये ओशन फ्लोर है, यहाँ पे यहाँ पे ये क्या करेंगे, माइन करेंगे। किस चीज़ के लिए, पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स बन सकते हैं, फाइन। सल्फाइड डिपॉजिट्स यहाँ पे काफ़ी सारे हैं, कोबाल्ट क्रस्ट हैं जो जिसके लिए यहाँ पे माइनिंग की जा सकती है। तो डीप सी माइनिंग का मतलब है removing the mineral deposits and metals from the ocean sea bed. ये दो लाइन की डेफिनेशन याद रखें। अब यहाँ से हमें जो ये पॉलीमेटेलिक नोड्यूल मिल रहे हैं, इस यहाँ से निकल मिल सकता है, रेयर अर्थ है, कोबाल्ट है। अब यहाँ हमें पता है कि इनके यूज़ बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं और उनका यूज़ बढ़ रहा है, इनकी डिमांड भी बढ़ रही है, फाइन। और इसीलिए यहाँ पे ये जो है काफ़ी लंबे समय से डिस्कशन चल रहा है कि हमें क्या जो इंटरनेशनल ये जो सी बेड है इसके ऊपर माइनिंग को अलाउ कर देना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे ये जो पूरा रेगुलेशन है वो इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी के हाथ में है। इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी को यूनाइटेड नेशन में ऑब्जर्वर का स्टेटस प्राप्त है। ये पूरा रेगुलेट करती है, यस और नो ये करेगी, ठीक है। तो इसको एस्टेब्लिश किया गया है अनक्लॉज जो लॉ ऑफ सी है उसके अंतर्गत इसको एस्टेब्लिश किया गया है। इसकी जिम्मेदारी है कि ये इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट करेगी, fine. Authorise control development of mineral related operation in the international sea bed, इसी की अथॉरिटी की ही परमिशन से जाएगा और फिर गाइडलाइन वगैरह सब ये बनाएगी। तो अब दिक्कत ये आ रही है कि इंटरनेशनल सी अथॉरिटी यहाँ पे निगोसिएशन रिज्यूम कर रही है कि क्या हमें इंटरनेशनल सी बेड को खोल देना चाहिए, समुद्र की जो फ्लोर है उसको क्या माइनिंग के लिए ओपन कर देना चाहिए। ये बहुत बड़ा इशू है। तो इसी पे चल रहा है कि हाँ यस और नो दोनों तरह के आंसर्स यहाँ पे आ रहे हैं। देखो इसके अंदर रिस्क बहुत ज़्यादा है क्योंकि हमने ज़्यादा स्टडी नहीं किया हुआ है ओशन में किस तरह से चीज़ें होंगी। आप यहाँ पे माइनिंग कर रहे हो तो माइनिंग करके आपने मेटल जो मिनरल है वो तो निकाल लिया, उसका वेस्ट कहाँ जाएगा? ये वेस्ट यहाँ पे रहेगा, वाटर पॉल्यूट करेगा, बायोडाइवर्सिटी को डैमेज कर सकता है, ओशन इकोसिस्टम किस तरह से रिस्पॉन्स करेगा हमें नहीं पता। तो इससे रिलेटेड रिस्क बहुत सारे हैं, फाइन। इससे रिलेटेड रिस्क बहुत सारे हैं, इसीलिए कहा जा रहा है कि इसके एनवायरमेंटल कंसर्न बहुत सारे हैं। माइनिंग की वजह से इकोसिस्टम डैमेज हो सकता है, कोरल रीफ्स हैं, ठीक है, जो बायोडाइवर्सिटी है उसको डैमेज हो सकता है, vibration, light pollution, sediment plume जो मिनरल के बाद वेस्ट मिलेगा उसको आप कैसे जो है डिस्पोज ऑफ करोगे, फिर आपका कॉस्ट बेनिफिट क्या होगा, क्या इकोनॉमिक सेंस में सस्टेनेबल होगा नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें डिस्कशन में चल रही है, लेकिन हो सकता है आपको डीप सी माइनिंग पे काफ़ी चीज़ें और सुनने को मिले। डीप सी माइनिंग का भी रेगुलेशन कैसे है, हाई सीज़ जो हैं, जैसा हमने कल भी बात की थी कि ये जो हाई सीज़ हैं, दो कि, किसी भी देश की ये जो लैंड बाउंड्री है उससे 200 नॉटिकल माइल के आगे का एरिया हाई सी होता है, जो सबके लिए कॉमन रिसोर्स है। तो हाई सीज़ पे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे कोई ऐसा रेगुलेशन नहीं है, फाइन। और sea bed and its mineral resources are considered common heritage of the mankind. High seas का जो यहाँ पे करोगे तो वो सबकी कॉमन रिसोर्सेज माने जाएंगे और इसी कॉन्टेक्स्ट में सभी के साथ वो इकोनॉमिक बेनिफिट शेयर किए जाएं। तो अभी दिक्कत ये आ रही है कि जो जमैका बेस्ड एक जो है इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी का हेडक्वार्टर है ये, तो देखिए एक देश है और मुझे याद नहीं आ रहा है, और उस देश ने कनाडा की एक कंपनी के साथ यहाँ पे अपनी ये पार्टनरशिप करके ये इसके लिए जा रहे हैं, डीप सी माइनिंग के लिए जा रहे हैं। तो यहाँ पे ये कह रहे हैं या तो इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी कुछ बना के रेगुलेशन बना के हमें करे, नहीं तो हम इस प्रोजेक्ट के साथ आगे जाएंगे। इस वजह से भी ये काफ़ी चर्चा में है। So you should be aware कि क्या इसमें इश्यूज़ हैं, वर्तमान में क्या रेगुलेशन है, डीप सी माइनिंग क्या होती है, सब चीज़ें ध्यान रखें। Fine, so this is all for today. ये सात टॉपिक्स आज हमने डिस्कस किए हैं। कल आपका टेस्ट होगा मॉर्निंग के अंदर, so be prepare for your test. आठ बजे शुरू हो जाएगा, ठीक है, तो उस टेस्ट को आप ज़रूर से अटेंड कर लें। क्वेश्चन है what is deep sea mining, give your opinion regarding ongoing negotiations that could open the international sea bed for mining. ये आपको बताना है। ओपिनियन देना है मतलब ये ये बेनिफिट माने जा रहे हैं, लेकिन इसके क्या क्या कंसर्न हो सकते हैं, और फिर दो लाइन तीन लाइन का वे फॉरवर्ड। टेलीग्राम चैनल है, इस पर आपका इवनिंग के अंदर पीडीएफ अपडेट हो जाएगा। जो बच्चे UPSC की तैयारी कर रहे हैं अनअकैडमी से आप जुड़ सकते हैं। Today is the last day to claim these extension offers. Subscription link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलते हैं। Use the code R B L I V E, ये कोड आपको यूज़ करना है to get maximum available discount and personal guidance. जो बच्चे अभी एडमिशन ले रहे हैं 2024 का प्रीलिम्स क्लियर करते हैं तो आपको प्रीलिम्स के बाद मेंस तक की तैयारी अनअकैडमी ऑफलाइन मेंटरशिप पूरी देता है, तो वो सब अनअकैडमी की तरफ से पेड रहेगा, रहना खाना ऑफलाइन तैयारी। नया बैच अभी आपका 10 जुलाई से हिंदी मीडियम का शुरू हो रहा है, 8 जुलाई से इंग्लिश मीडियम का शुरू हो रहा है। Annual Price Hike यहाँ पे आ रही हैं, so if you are planning to go for the UPSC preparation, बहुत ही अच्छे तरीके से जाना चाह रहे हैं तो घर बैठे आप अनअकैडमी के साथ जुड़ सकते हैं और ये बहुत ही रीज़नेबल फ़ीस के साथ आप आगे बढ़ सकते हैं। ऑप्शनल भी आपको यहाँ पे काफ़ी सारे मिल जाते हैं, इसका भी अलग सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। Zero percent E M I option is also there. कल सुबह ग्यारह बजे आपका ये फ्री टेस्ट भी रहेगा, combat test. Link already Telegram पे भी शेयर है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। इसमें एनरोल कर सकते हैं, इसको अनलॉक कर सकते हैं by using the code R B live. That's all for today. Have a great day guys, and please don't forget to like this session and take care.